एक अंगारा है कि जमी है साय का एक हलका सा धब्बा भी नहीं है इन चट्टानों को प्यास की बेशुमार कहानिया याद है प्यास जो पानी की भी होती है पैसे की भी और खून की भी प्यास और प्यास के टक्राओ का नाम ही तो इतिहास है हमारी ये कहानी भी ऐसे ही दो प्यास के टक्राओ की कहानी है एक प्यास है ब्रिटिश राज की जो दुनिया में च्छा जाना चाहता है और एक प्यास है मांडोखेल के कुछ दीवानों की जो बिटिश राज से टक्राकर आज़ाद रहना चाहता है क्या बास है जुल्पिकार खान वो हरामजादे जमाल खान और करीम खान लोगों को भड़का रहे तरी जमीने फ्रंकियों के हथ देख रहे हैं तुम्लोग मेरी बात क्यों नहीं समझते तुम्हारी बंजर जमीन के इस तुकड़े पर तुम्हारी फाखा कशी और तुम्हारे खाबों की कबरों के सिवा आज तक तुम लोगों को दिया क्या है बई बोलो अरहम बोलता बैट कबरिस्तान के बादश्या को मौमद खान तुमने कभी जिन्दगी में 2000 रुपए एक साथ देखे हैं तो हजार हाँ वही 2000 रुपिया सोच कह रहे हो मौमद खान जल्दी से उटा लगा फैरो कि दोस्तों मांता हूं कि तुम्हारी जमीने तुम्हें फागा कशी और गुर्बत के सिवा कुछ नहीं दिया है लेकिन तुम्हारी जमीन पर आजादी और सर बुलंदी की फजल भी हुगी है कि यह जमीन का बेनामा नहीं करीम खान हमारी आजादी का बेनामा है दोस्तों मैं तुम्हें तुम्हारी चीजें बेचने के लिए नहीं रोक रहा हूं मगर यह सोचो कि तुम बेच क्या रहे हो तुम अपनी जमीने नहीं बेच रहे हो तुम बेच रहे हो अपनी आजादी चांदी के चंट्टुकों के लिए मां अपनी जमीन नहीं बेचूंगा जमाल खान हसनलाले हमको माफ कर दो हमसे बहुत बड़ा भूल हो गया हम उन परंगियों के बहकावे में आ गए थे हमें माफ कर दो माफी मुझसे नहीं इस जमीन से मांगो अल्ला से मांगो वही तुम्हें बखशेगा और एक बात याद रखो है पठानों की तरह जीना सीखो और पठानों की तरह मरना सीखो इसे पठान तो तुम दोनों पताने नहीं लगता ओ जेम साब किसम खुदा की कोई दूसर ये बात करता ना तो हम उसी जबान पर गिरा डाल देता अब हम अपने माथे पर लगा हुआ ये जिलत का दाग हसन लाले के खून से धोने के बाद ही तुम्हारे पास आएगा यकीनान हम को यकीन नहीं तो नहीं आता लेकिन अगर तुम लोगों ने मांदो खेलका सर काट दिया तो तुम दोनों को ताजे बरतानिया के साथ साथ 10-10 हजार रुपय का कैश रिवाट में मिलेगा 10-10 हजार रुपया जेम साब येस आरे इतनी बड़ी रकम के लिए तुम अपना खूद का स मालूम है ये दोनों मेरे ले लड़ रहे हैं वाले केता है के मैं जुलेख से शादी करूंगा ब्लबास केता है कि लो बेटे गल्बाद, वहां से हम पर निशाना लगाओ बेटा गुलबाज इस अनार पर निशाना लगाओ पाले अब तुम्हारी बारी है बेटे गोली चलाओ मेरी शादी पाले से होगी, मेरी शादी पाले से होगी कभी नहीं पूपी खानाम इसकी शादी मुझसे होगी कोई जबरगस्ती है क्या मैंने करने वाली तुमसे शादी कि अपा खानाम करीम खान की बेटी ने इससे निकाह करने से इंकार कर दिया मुझे तो पाले ने जीत लिया है तो अपनी बहु को अपने घर पर बिठा लो हसल लाले बिन मा की बच्ची है मुझसे तो नहीं पाली जाती हां तो जमाल खान आज बेहन बेहनोई की याद कैसे आ गई दूले बाई हमें मालूम पड़ा है आप कुछ दिनों के लिए भार त कोशिश कर रहा है अच्छा फातिमा चलता हूं खोदा हाफिस बाद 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 आला इप्टर बाद दो आच से अजय करें Hei कि तुम्हारे कपड़ों पर एक खुन हाँ चल दिकर हमें यहां से निकलना है किसी का नई मेरी बात का ज्वाब दो किसका कंटर क्या हो हसनल का क्या कि अम्हें लालेका है कि अधिशनलाले का अपनी सब्सक्राइब का कुमें इस दोलत से गुलबाद के लिए क्या नहीं कर सकते में यह कि साये आराम से रहेंगे तू क्या समझता है कि तेरे ये आराम की हराम जिंदे की बिताने के लिए तरे साथ चलोगी कभी नहीं जमाल खान कभी नहीं मैं तारे पिंट को जमा करूंगी तुनी तुनी ताले भालो खेल का गदल किया है कि अ आप अप अप कि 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 में अपने बेटी पे तेरे गदारी का ताय नहीं पढ़ने दूगी छोड़ मेरे बच्छा रुप आप मेरे बच्छे को आप कर दो एक वार्दनाले को क्या हो गया जल्दी आओ अरी बबाबा खान आगे अरी पाली सुन खान बबाबा आगे बबाबा खान बबाबा अल्ला क्या हो गया उतारो क्या हुआ खान बबाबा खान बबाबा खान बबाबा खान बबाबा अ वादिमा अधिमा भुदा का लाक लाक शुकर है कि मेरा सर स्वाई उसके किसी और के सामने नहीं जुका खान बबाबा लोगो मेरी वसियत सुनो भाले जाने बाबा आजादी का एक लम्हा खुलामी के हजार लम्हों से जादा होता है मेरे बाद ये जंग जारी रहे ये जंग जारी रहे पेटे खुदा की ये किताब मैं तेरे हमाले कर रहा हूं हसन खान मरकुल मौत को पीछे धकेल कर बताओ कातिल कौन है कातिल का नाम बताओ करीम अधिन खान करें करेंग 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 वहाँ! कर दो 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 झाल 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 आज बरतानिया में सूरज कभी नहीं डूपता इतना बड़ा हिंदुस्तान हमारा घुलाम है मगरे छोटा सा मामूली धबबा पचास सालों से ब्रिटिश पावर को ललकार रहा है चंद अनपड गमार, बैंडिट्स, धाकू, राज बरतानिया के चर्टेवे सूरज का रास्ता रोके खड़े हैं खल का इस्टोरियन हम लोगों का मजाग उड़ाएंगा इन पचास सालों में पंद्रा, फिफ्टीन जनर्नल्स आए और इन मुठी भर कच्छे घरों का सर नहीं जुका सके शेम अनस कुलबाज खान, कम विद मी I will not tolerate this Colonel मैं हर्गिस बर्दाश्ट नहीं करूँगा कि उन पंद्रा नाकाम जनर्नल्स के बाद सोलवा नाम मेरा भी हो उनका लीडर कौन है गुलबाज खान? पहले हसं खान था अब उसका बेटा पाले खान, पाले खान, पाले खान, जी पाले Colonel मुझे वो पाले खान चाहिए जंजीरो में जक्रा हुआ सर चुका है और प्रॉमिस यू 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 अच्छी लग रही है लेकिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा है क्यों? बड़े लाले यहां नहीं है पाले यहां पर कैसे आ सकता है रागा? उसकी यहांने में खत्रा है सुना है कि निया फिरंगी अफसर बहुत खोशे आ रहे है लेकिन मेरा दिल कहता है बड़े लाले यहां जरूर आएंगे ओ लाले अउ लाले के जान स्लाव अलैयको वाले कृम मैंने तुम सब को आने के लिए मना किया था था nها तुम लोग फिर भी आ गए अहा लाले के जान अला के घर और दोस्ट के घर जाने के लिए बसके किरिग जासband नहीं ली झाति अब सुभान अल्लाव कैसी हो बहन भाई जान मेरा दिल कहता था आप जरूर आएंगे बहन की शादी में भाई नहीं आया ऐसे हो सकता है कि ego को देख मैं त्रिली क्या या हुँ भाईथ खुफ सूरत थे इस पहनि से मैं मिर से मिलका राता हूँ बहुत दिननों से डांट निखाई नँ कि अ है मिल श्र। यए विसम eyeballs तुझसे लेकिन मैं क्या करूँ क्या बाबाजान की शुरू की लड़ाई को छोड़कर मैं यहां बैठा रहूं दिल कमी अमी तू रूट कर मेरी राखोटी मत कर तू जानती है जब रात को मैं उन महरबान पाड़ियों की गोद में लेटता हूं तो उनसे तेरी खुश्बू जब आती है सर्च तू तू यहां कैसे आई तू जानती है खान अली है घद्दारों के यहां आने से जमीन नापाख हो जाती है शायद तुने मुझे पहचाना नहीं मैं करीमो दिन खान नहीं उसकी बेटी जुले खा हूं पेड़ की शाख पेड़ से अलग नहीं होती अगर तू यह खाब देख रही है तो भूल जा और शुकर करके तू लड़की है वरना अगर मैं लड़का होती तो तू क्या करता तो मैं तेरा खून अपने चेहरे पर मलकर अपने अपा का शोख खतम करता फिर तो तो तेरा शोख कभी खत्म नहीं होगा मैं उस दिन के इंतसार में हूँ जब तुझे एक बेटा होगा मैं उसका कटल करके अपने बाग हिसाब लुका हूँगा तो क्या तू अपने बेटे को मार डालेगा चा अप वक्ती है तू मैं ब्याह करूंगी तू सिर्स तुज से और मेरे पेट से जो बेटा होगा वो सि किस यतीम बच्ची पर अपनी नफरत की धार देज करता है अपने जमीर के दर्वाजे खोल ताज हवाने दे तु बाबा खा जैसे शेर दिल का वारिस है गुजरे हुए कल की तरफ पीछ बोड़ ले बेटा इसकी पीछ में भी आखे हैं खाला खानू ये पीछ करके भी नफर कि पेशानी चूंकर अपना हच्पुरा कर लेता हूं माखी चाहण अरे मेरी प्यारी राधा तिलकुल गुडिया जैसी लग रही है तु लो मानोखेल की हिर्नी आ गई है अला गारत करे तुझे जुलेखा कितने देर कर दी क्या करे बैचारी पाले भाई-जान अब कितने दिनों के बाद लॉटे है देर तो लगेगी ही हाले तो सुनाने में चल चल अब शुरू भी कर्दू लेखा लेकिन मैं क्या गाऊं अरे वही गादे ना जो सलमा की शादी में गाया था चलो चलो शुरू करो ठेका सलमा को मिल गया बलमा सलमा हमको छोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा सलमा हमको छोड़ चली कोई सत्रा पर सिकी यादे पल में वापत मोर चली सलमा को मिल गया बलमा सलमा हमको छोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा सलमा हमको छोड़ चली सूरत से लगती थी भूली, तब के लिए आँख में चोली सूरत से लगती थी भूली, तब के लिए आँख में चोली, तब के लिए रैनों की जोली हमने तब जाना जब हमसे नादा तो चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली गालों पर है शर्म की लाली, कुछ मत कहना देगी गाली गालों पर है शर्म की लाली, कुछ मत कहना देगी गाली, रूड़ लिया बुल गुल ने माली अपना नाम किसी पर देशी के संग जोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली मेरे कपनों का शहजारा मुझका लेने तब आएगा मेरे सपनों का शहजादा, मुझका लेने तब आएगा मेरा डोड़ा तब जाएगा मुपन के दिल हनलाल जुनर्या, सर पे ओर चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली सलमा को मिल गया बलमा, सलमा हमको छोड़ चली सलमा को छोड़ चली झाल झाल तो तुम लोग शादी का जश्यम मना रहा है मनाओ मनाओ पर पहले हमको ये पताओ कि पालखान उर्सका गैंग कि रहे आतुम लोगो के तरि द्यार को जाएगी का बालकान का बालकान तुम बालकान ओग स्थी पालकान उर्सकाण बार्ण! पताओ दुमारा गैंकी देरे! बालिकान! नप्तान, आपने चारो तरफ देखो! मत तुम्हारे चारो तरफ खड़ी है! आज हमारी बहन की शादी है और इस खुश्री के मौके पर हम तुम्हारा गंदा खुन बहाना नहीं चाहते! और अगर तुम लोग चाहते हो के इस कप्तान की माँ इसके मौत पर ना रोए तो अपने अपने हथ्या डाल दो! सब लोग फेक दो! आज अपने डॉली वापस लेजाओ चलो सफेर का भूतर अपनी टोली वापस लेजाओ जालप! जावेस अप्राग! मखेवाज शिजाओ! मखेवाज! कैप्टन स्मेथ, वड़ दन, वैल डन! कि राजबरतानिया को तुम्हारे जैसे आफिसर्स पे नाज है तुमने दिखा दिया कि किस तरह चंद घुलामों से डर कर अंग्रेज चान बचाकर भागता है अंसरी सब्सक्राइब हम यहां हारने के लिए नहीं हुकूमत करने के लिए आये हैं जिन्दगी में पहली बार आज पहली बार में हारा हूं लेकिन अब मैंने एक तरकीब सोची है इन बस्तियों में पंद्रा बरस से उपर के हर आदमी को गिरफतार कर लिया जाए उनसे इतनी कड़ी मेहनत करवाई जाए कि वो अदमरे हो जाएं उनका ये दर्द उनके हम दर्द पाले खां को चैन से बैठने नहीं देगा और हम अपने सबसे पुराने दुश्मन पाले खां को खत्म कर देंगे अरी जूलेखा क्या सोच रही है कुछ नहीं मैं राधा के बारे में सोच रही थी वो चल जूठी राधा के बारे में सोच रही थी या पाले के सुन आज हो जा रहे है तू बोल तो संदेशा भीजवा दू किसु लेखा बड़ी परिशानी तुमारे लिए परिए झाल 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 मैं जानता हूँ कि तुम लोग पाले खान का पता नहीं बताओंगे पसले झाल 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 बाउना पाभना को, यूपता है तो नाई ए ए रहा है। कि अज़ आज़ अज़ दो कि अज़ आज़ कि अज़ कि अज़ कि अज़ भी खुबसूरत हो रही है कि यह निखरावा हुसन कि चांसा रोशन चेहरा इन मट्टी के घरों में रहने के लाइक नहीं है कि हमारे साथ रहोगे हम तुम्हें अपनी शैजादी बना लेंगे कि गुलबास खान पर हाथ उठाने का अंजान जानती हो इसका जवाब मैं बात में दूगा तुम दो इन सब का प्रीस्त है तुम चूच नहीं बोलेगा बोलो बाले कान उसका गैंग किदर है बोलो वारना तुम सब लोग का कान जाएगा फड्ल्ल किखॅपटाउर। किखुम ऑ्लुम में खाना यूपittुम यूफटाप। किखुम में जहुम यूखँटॢट कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह पाले खान का वफदार कुटा अमर सेंग बहुत काम का अदमी है कि सोल्जर्स सम्मर्दों का जंजीरों में जखड कर ले चुलों यहांसे इस कुटे के साथ कपने श्मिथ को हैं श्मर्ण मैं इस हरामजादे को हैड़ अवस ले जाता हूं तुम सब को इटा जलने बंद करके कि यो कि प्रूप कर दो थेकत सर दे ते कि आपके लुग कर दो कर दो, हुग उगा ह कर। ᤋዜተተርኻያዚ ፥ኦጭክይይጝ ኦጜርርኊጭ እኜትም እኜርኜርርማ जुलेखा क्या बात है जुलेखा सब खरीद तुरे कुलबाज था तुमाम मर्दों को पकड़ के ले गया के लोग मारे भी गए है तुम चलो जुम चलो जुम चलो जुम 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 झाल झाल टार क्राइस पला करो काया कर दो के दो 6 स्नीखपगों झाल की जैन्टा झाल काड़ जैसल कर दो झाल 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 जाचा जन अमर सिंह नहीं दिखा दे रहा उसे वोकत धार कुल भाज अपने साथ ले गया है झाल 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 लुटे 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 लुट कॉप में अजरोगा है कि अजरा कि अजरा कि अजरा कि पाले कि अमर्सें कहा है बेटे मैं उसे नहीं लपाया मिए क्या तुम मेरे बेटे को छोड़ाया पता नहीं उस बेचारे पर क्या गुजर रही होगी मेरे बच्पन का दोस्त अमर सिंग तुम्हारा यहाल देखने के लिए बर्सों से मेरी आँखे तरस रही आज मेरी आँखों की आधी प्यास बुजी बाकी की आधी प्यास उस दिन बुझेगी जब मेरे बच्पन का दूसरा दोस्त पाले खान इसी हाल में मेरी आँखों के सामने खड़ा होगा बताओ पाले खान का ठेकाना बताओ नहीं तो मुझे मजबूर होकर तुम्हारी और खातर करनी पड़ेगी तू कैसा पठान है गुलबास खान अंग्रेजों की घटिया वर्दी पहन कर पठानों की वफा का चलन भी बूल गया कुछ पठान सीधे पैता होते और कुछ उल्टे जैसा की मैं और आ सवाल इस घट अधी को नहीं अपनाता तो आज मैं भी तुम्हारी तरह इदर खड़ा होकर किसी अंग्रेज के सामने अपनी जिंदगी की भीक मांग रहा होता है अमर सेंग अपने आप पर रहम करो मुझे पाले खान का ठिकाना बता दू लिघ्स जितना अम मारना है मार ले बुझदल लेकिन मैं पाले खान का पता बता अपनी जबान की तौहीण नहीं नहीं करूँगा अर तुझे चाहता है कि मैं तुझे जान से मारकर अपने हाथों की तौहीन करूँ ये ना मुम्एन है यह हर्कस नहीं होगा तुका, में तुझे इतना तर्पाऊंगा इतना तर्पाऊंगा कि तेरे जिस्म के हर इलाकत से सिर्व एकी आवाज निकलेगी और उसमें होगा पाले खान का पता तब तुने मांडो खेल की मिट्टी और मांडो खेल की माओं की दूद की ताकत को नहीं जाना गुलबास खान जब दर्द बरदाश्ट नहीं होगा अपनी जबान काट यूँगा लेकिन पाले खान का पता नहीं बताऊंगा और मार और मार कुलबास खान को में व्लबास खान कि लाशें सवालों के जवाब नहीं देती गुलबाज खान अगर तुम इसी तरह सवाल जवाब करते रहे तो अमर सिंग से अमर सिंग की लाश बन कर रह जाएगी कि हमें उसे धीरे धीरे तोड़कर पाले खां के हाइड आउट का पता करना है आप शाय ठीक कहे रहा है कि अनले मेरी बेटी आइलन कल बॉम्बे से कोईट आ रही है उसे आराम से इज़त से और हिफाज सलाना तुम्हारे जिम्में है यह सुर्ण हर आपहले कि कि अ अ कि अ कि ऐका फाले गंगादीन का खाथ आया है इस अदिश्वरे अधिन ने इसा के लिश दिया खांप अलेख़न का मर संबसेंदा है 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 प्राव प्राव प्रम्हां तो पड़ले ने दो है है यह खावर भी बहुख अच्छि है परसो जनरल बांस की बेटी आ रही है, हम जनरल बांस से उसकी बेटी का स्थाउधा करेंगे, आमर सिंह को छुड़वाने का यही सही रास्ता है मिस एलंग, तुमको उर्दू पढ़ना अच्छा लगता है मिस एलंग, पापा का कहना है कि जिस कंट्री में जाओ, वहां की लैंग्वे सिखो नेटिव का दिल जीतने का यह सबसे अच्छा तरीखा है कैन, कम इन सरे मरून, आई लेटनें तेग अलिखान अपने नाम तीन बार बता चुके हैं तेरी को बोल कर आपके प्रमोशन के सिपारिश करूं येस मैम अब आप यहां से जाए और हमारा लंज भीजवाईए एंड डॉंट इट माइब ब्रेंट ओके येस मैम ये खंजिर का बश्चा देख के नहीं चल सकता अंको तुम जैसा जू दिखाई नहीं देता तुम हमको जू बोला तुम को पहले देखा नहीं खोचे कौन है तुम पंदे को पाले खान करते हैं पाई करते हैं कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है चोड़ो मुझे परहाट यह कम है चोड़ो तर इसे पूछे तो यह किसे उठा रहा है खाला कालो चुप रहे कि नहीं तू वो क्यों चुप रहे कौन है यह अम्मी यह इंग्लिश रेजिदेंस जनरल बांस की बेटी है है एलें और अधर के साथ बचलूखी करते हुए दिर शद नहीं आती यह मुझे मारा लेगा नहीं लड़की तू खान अली हसन खा की बेवा के घर मेमान है और पठार अपने मेहमान को अपनी इज़त की तरह प्यार करते हैं तू मेरी हिफाज़त में है अमर सिंग को फिरंगियों के कबजे से जिन्दा बचाने का यही रास्ते हैं मैं जनर्बान से इसका सौधा करूँगा तू किसी ताजर की आउलाद नहीं जो सौधा करेगा एक बहद उस पाही का बेटा है एक लखी को अपनी सिपर बनाकर अपने खून की तोहीन ना कर अमर सिंग को मर जाने दूँ कभी नहीं ठीक है तो संभाद अपने बाप का यह घर और याद रख अगर तू इस लड़की को पहुंचाने नहीं गया तो मैं तुझे दोद नहीं बख्षू जी मेरा लाड़ प्यार सब लेड़ा कर अपने बाप की खबर पढ़ रहा अमी तू घबरा मत लड़की कल पाले तुझे ले जाकर तेरे बाप कर घर छोड़ाएगा अब अपने आसू पहुंच कर अपने अपने लेड़की को अपने ही सब रह पहुंचर सब लेड़की कोमिया भाप कर व blade तू इ commence कर दोदा़की के लेड़की के लेड़की कर वम olduğμεत इन पिक कल जो गएड़की भाव़की के वाञ कर रहाद़की का अमेरे ऊहा है इनला कर वी मैं आसुझे कि यह मर्सिंग कौन है जिसके वज़े से तुमने मुझे किद्मात किया जंग अरजादी का सिपाई है पठान है और मेरा भाई है बढ़ ही हिसे हिंदू और तुम मुसल्मान फिर हो तुम्हारा भाई कैसा हुआ क्योंके मांडोखेल के जमीन ने हम दोनों को जनम दिया है कि रुक क्यों गए आज़ादी की सरद यहां खत्म होती है और गोलामी की हद यहां से शिरूब यह जानियार खान तुम्हें वहां तर पहुंचा देगा और फिर मांडोखेल लॉट आईगा इससे मांडोखेल का रास्ता पता है अच्छी तरह एक बात कहूं पालेखान कहूं जब मैं पापा को बताओंगी न कि तुम कितने नरम दिल और कितने अच्छे हो तो तुम्हारे बारे में उनकी राए जरूर बदल जाएगी और तुम्हें पादन मिल जाएगी क्या मिल जाएगी पादन माफी किस बाद की माफी क्या तुम्हारे लंडन में आजादी से प्यार करने वालों को कुनेगार समझते हैं और अगर समझते हैं तो मुझे ऐसी माफी नहीं चाहिए मागर इस लड़ाई को खतम तो होना चाहिए न पालखा अगर इस लड़ाई का अंजाम सिर्फ यही है कि मुझे माफ किया जाए तो यह लड़ाई चलने दो एलन उस दिन तक चलने दो जब तक कि हम लोग हैं या यह राज बरतानिया यह दुनिया हमारे लिए बहुत छोट अगर तक मैं सिंदा हूँ जट तुश्मनी सिंदा रहेगी मुरी दोस्ती भी मैं अमर सिंग को छोड़ाने की पूरी कोशिश करोगी अगर तुम यह समझ कर उसे छोड़ाने की कोशिश करोगी कि मैंने तुमें चोड़ दिया है तो मुझे उसके रिया ही नहीं चाहिए अगर तुम्हें यह लगता है कि उसके किरफ़तारी जुल्म है तो बेशक कोशिश करना चले तुम मुझे कब और कैसे मिलोगे यह जानी आरखा, तुम रख लेना, जब जी चाहे, चले आना यह लड़की नहीं जा सकती खान लाले, अमर सिंग अभी तक फिरंगियों की खैद में है और यह अमर सिंग की आजादी का परवाना है यह लड़की चाहेगी लाले, क्योंकि यह मेरी मा का हुकम है कल अगर तुम्हारी मा फिरंगियों के साथ मिल जाने का तुम्हे हुकम दे, तो क्या तुम यह अगादारी करोगे है लाले यह अगर कोई और कहता तो अल्ला की कसम इस वक्त वा जमीन पे ताड़क रहा होता हैलन, तुम जाओ लगाम छोड़ दो रहमत लाइश, हम तुम्हे कौम से गवदारी नहीं करने देंगे छोड़ दो यह लगाम, यह मेरा हुकम है हमने अपने सरदार का हुकम मानने की कसम खाई थी एक तारे वतन की नहीं तुम जाओ एलन बबाए कुजे गलत मा समझा रहा हमत अलीए एलन की आजादी का परवाना मेरी मा ने दीया था जाने पढ़े हम सब एक ही के दीवाने है औरहरी उस लैला का नाम है मांडोखेल इस रास्ते के सिवा तो मांडोखेल तक जाने का और कोई रास्ता ही नहीं और यह रास्ता तो गाववालों को दो मिल दूर से नदर आ जता है हम बंबारी क्यों नहीं कर दें? मांडोखेल के लोगों को मार डालाना तो मैं चाहता हूँ और नहीं His Majesty's Government, हम ये लोग जिन्दा चाहिए, हाथ बांडे हुए, सर जुकाए हुए, और मुझे मेरी बेटी चाहिए, जिन्दा, and in one piece. आमें पाले खां को गरिफतार करना पड़ेगा. पाले खां जैसे लोग गरिफतार होने के लिए पादा नहीं होते हैं, पापा. पापा, मुझे खुद पाले खां यहां तक छोड़ गया है, वो एक एपसलूटली शरीफ और बहादूर आदमी है, पापा, उसने मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान को खत्रे में डाला, मेरी वज़े से उसने अपने सब साथियों से जगडा किया, पापा, हमें इन प प्राउट पठांस के बारे में बिल्कुल गलत बताया गया है, वोड़ेफल पीपल, यह ब्रेव, ओनेस्ट एंड सिंसिर, पाले खां जैसे लोगों से हमें लड़ना नहीं चाहिए पापा, उनसे दोस्ती करनी चाहिए, इस मेजस्टी के राज को गुलामों की जरूरत नह बड़ी अजीब सी बात है, कि बेटी अपने बाप के सामने हमारे दुश्मन की तारीफ किये जा रही है, और आप खामोश खड़े है, करनल गुलबास खान, अगर यह सर बुलंद पहाड ब्रिटिश राज में ना भी मिला जा सके, तब भी ब्रिटिश राज में सूरज नह होते हैं, पाले खान मुझे से मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, मगर अपना गुद्फेर दिखाने के लिए पहले आपको कुछ करना तो पड़ेगा ना, पर इंस्टेंस, आप पाले खान के दोस्त अमर सिंग को अनकंडिशनली फ्री कर सकते हैं, यह ना उनके ना जनावे आ क्या जनरल बांस के लिए अब गुलबास खान फैसले करने लगे हैं, गुलबास खान, I think Alan is right, thank you papa, तुम्हें उस फिरंगन को छोड़ना नहीं चाहिए था खान पाले खान, मुझे अब भी यकीन है कि वो अपना वादावफा करेगी, फिरंगी की कैसे आज तक कोई बच कर उख्योगलते हैं वापस निया खान, पालेखान, अमर्सिंग आएगा और जरूर आएगा, आज एद है, सारी दुनिया खुशी मना रही है, और हम लोग वलाम रसूल खान, हम जानते हैं कि आ और हम अल्लापाक की कसम खाकर कहते हैं, जब तक अमर्सिंग नहीं आएगा, प नाथ, नाथ, छुंगे नाथ भुंगे नाथ, नल्वी दान्मार को, छुंगे नाथ याली हा याली अला का नाम ले, इम्मत से काम ले अला का नाम ले, इम्मत से काम ले ऑई तोजे कुरवान लाले दी चान तुष्मन से इंट काम ले हो अल्ला का नाम ले हिम्मत से काम ले खोचे कुर्वान लाले दी जान खुष्मन से इंतकाम ले नाथ झूके नाथ धूके नाथ नंडी दर्वार को झूके नाथ दिन है ये इद का, दिल पर की दीद का दिन है ये इद का, दिल पर की दीद का जब तेरे साथ है दामन भूनीद का हाथों से खाम ले, अल्ला का नाम ले हिम्मन से खाम ले, खोचे खुरबान लाले भी जान, दुश्मन से इंद काम ले नाच, चूब के नाच, भूब के नाच, मैं वी दिन वार को, चूब के नाच लाचमन वाले प्लमें का लाले का मेरना किस बाग से पीने का शौक है तो घम के हाथ से खुश्यों का चाम ले, अल्ला का नाम ले इम्मत से काम ले, खुर्चे गुर्बान ना ले भी जान दुश्मन से काम ले क्या इंतिजार है दिल बेकरार है क्या इंतिजार है दिल बेकरार है मैं भी तैयार हूँ तू भी तैयार है मेरा सदाम ले, अल्ला का नाम ले इम्मत से काम ले, अल्ला का नाम ले इंत में ये खुर्बान न ले भी जान । दुश्मन से किंद। काम ले, हो चुश्मन से जिन्द काम ले, हो चुश्मन से जिन्द काम ले काम ले, हो चुश्मन से जिन्द काम ले पुर्ण सतोम से जिन्द काम ले, जम माणुखिल कैसे आगी? गंगादीन ने बताया कि आज इतका जश्न है, मुझसे रहाने के वसवक में तुम्हारे ये परेशान था अगर मेरे सिवा तुम्हें किसी और ने पहचान नहीं होता तो तुम्हारे सिवा और कोई पहचान भी कैसे सकता था महभुबा की महग तो सर्फ महभुब को ही आती है ना आलाव मुझे वापस भी जाना है बार बार जाओ क्योंकि तुम्हारे जाने से तुम्हारे आने की लस्ता तो और पढ़ जाएगी इश्क का एक नाम इंतजार भी है ना आँ मैं तुम्हार तक छोड़ा हूं पाले पापा तुमसे मिलना चाहते हैं क्यों दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए क्योंकि दोस्ती का हाथ इतना छोटा है कि मांडो खेल तक नहीं बहुँच सकता जिद ना करो मेरी खातिर प्लीज खीक है एक शर्थ है कुछ दूर मैं आँ खुछ दूर वाएंगे वो भी अकेले मैं भी अकेला मंजूर है मंजूर है यह किस खुश ही मैं कॉंट्रेक्ट पर महोल लगाई जाती है ना हाँ वाले खान का तो कहीं पता नहीं प्ली उसने बेवकुफ तो नहीं बनाया नो पापा पाले खाय एक बहादूर आदमी है और बहादूर आदमी जूटा वादा नहीं थी लोग पापा गेली कम उसने तो अकेले आने का वादा किया था हम भी तो अकेले नहीं हैं बुलबास खान उसलिए एक वादा को तो नहीं बुलबास जिरे तो अनो वूल जे पाले को आदमीज मेरे आदमी भी कितने बेवफूप है यह भी नहीं जानते कि दोस्ती की बाद शुरू करने से पहले तुश्मनी के हर्यादगार बिटा देनी चाहिए जनल बांग्स उस पर मेरी तस्वीर है सॉरी आओ जहां कर देख लो अंदर कोई नहीं है जब तुम इस मुल्क ही में खड़े हो जनल बांग्स तो फिर इस कमरे में तुम्हारे आदमी है या ने इसे क्या फरक पड़ता है तश्रीफ रक किया शुक्रिया अब बताव जनल बांग्स मुझसे क्या बात करनी है देखो पाले खान अंग्रेजी हुकूमत इतनी बड़ी है कि इसमें सूरज कभी नहीं डूबता सूरज तो डूबे बेना रह नहीं सकता जब दौलत बरतानिय का दिन खत्म होने पर आएगा तो उसका सूरज भी डूब जाएगा जनल बांग्स क्योंकि डूबना सूरज की फितरत है मैं तुम्हें ये बात समझाने की जल्दी में नहीं हूँ लेकिन आने वाली सदियां तुम्हें ये बात अच्छी तरह समझा देंगी क्या यही समझाने के लिए बुलाया था नहीं नहीं तरसल मैं तुम लोगों की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहता हूँ और इस दोस्थी के बड़े में हमें क्या मिलेगा? बहुत कुछ. हम तुम्हारे इलाके में अस्प iniciस को लेगे ता कि तुम्हारे बच्चे, बुरे और जवानों की बिमारियों का ठीक से इलाज हो सके. घवाई haben मुफ्त मिलेंगी. और? तुम्हारे अलाके की सबसे बड़ी बिमारी जहालत है इसलिए हम स्कूल खोलेंगे ताकि तुम्हारे अलाके के बच्चों को ठीक से तालीम दी जा सके और ये तालीम भी मुफ्त होगी बेशक और हम तुम्हारे इलाके में सेंक्णों सडकें बनवाने की स्कीमें मन्जूर कर चुके हैं ये सडकें नए रोजगार लाएंगी और रोजगार गरीबी और मुफ्लिसी दूर करेगा बहुत खुब बहुत खुब तब तो तुम दुश्मन नहीं रह्मत के फरिष्टे हो तुम्हें तो हमारी जहालत और गरीबी का गम हमसे जादा है तुम्हारी इन महर्वानियों के बदले हमें क्या करना होगा कुछ नहीं बस हथ्यार रख दो ये हथ्यार पठान का लिबास से जनरल बांस इसके बिना हम अपने आप को बरहाना मैसूस करते हैं इसके बिना हम बिवस हो जाते हैं तो इसमें इतना घबरानी की क्या बात है अब तुम हमारी इफाज़त में हो अल्ला के इफाज़त में रहना हमें ज्यादा अच्छा लगता है डरो मन जनरल वांस अब तुम पाले खान के हफाज़त में हो अल्ला का शुक्र मानो कि हम लड़ने नहीं दोस्तिकी बात करने आया है हम मेवा बेचते हैं शहद बेचते हैं जाफरान बेचते हैं आजादी नहीं बेचते हैं नहीं मौत से डरते हैं क्योंकि आजादी के रास्ते में आने वाली मौत रेशम से ज़्यादा नर्म और शहद से ज़्यादा शिरी होती है एक बात याद रहे जनरल पांज कि इस्जत के मौत का मज़ा हम जानते हैं और जिल्लत के जिंदगी का मज़ा हम जानना चाहते नहीं खलेखन तो तुमने हमारी शर्तों के बारे में क्या सोचा है आपने हमारे सर का दाम बहुत कम रखा है जनरल बांज चाहे तो इसे दुख ना कर सकते हैं ठोड़ा हाथ डॉन्ट यू फगेट गुलबास खान के पाले खान जब तक नजर आ रहा है मेरा महमान है क्या हुआ पापा बात तूट दे क्यों पाले खान बहादूरी नहीं एक समझदार और दिलेर इनसान भी है इतनी जल्दी सुलह करने वाला नहीं कुछ और लाओ मिसी बाबा अरी एक कौफिताब के ठंडी हो गई मिसी बाबा क्या सूच रही है आप गंगादीन यह सूच रही थी कि यह खत पाले खान तक कैसे पहुंचाओ मिसी बाबा पहरा तो बहुत सक्त है मगर मिसी बाबा के लिए हमें काम करना ही पड़ेगा आप आए मेरे साथ कि अधर कि अधर कि अधर कि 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 मेरे तनम तेरा खत मिला खत में तूने खत लिखने को लिखा खत के बदले मैं आ गई खत के बदले मैं आ गई ओ मेरे सनम तेरा खत मिला खत में तूने खत लिखने को लिखा खत से पहले मैं आ गया खत से पहले मैं आ गया करिके दिशदे में Запाथ खिरसे भेट करिके भाए कर खत मिला कर खत कमें खत मिला खत खत Kroth तुझे से मिले बिन रहना सकी मैं तुझे से मिले बिन रहना सका मैं ओ इस जोर से दिल धड़का मेरा खत में तुने हत लिखने को लिखा खत से पहले मैं आ गया खत से पहले मैं आ गया दो मारा खत से दोर से पहले मुझे से ऑफार इस बाँ ओाईं आ खती नाद मुझे स्थğन thinner दोर विखने कर दोर dang तेरा ही कोई पैवाम नेगी इतनी मुहापत मुझे से ना कर तू मर जाओं में तेरा नाम लेके तो रखे तरा मत तुझ को खुदा खत में तूने खत लिखने बोलिका खत के बदले में आगई खत के बदले में आगई तो मेरे सनम तेरा खत मिला खत में तूने खत लिखने का लिखा खत से पहले में आगई खत के बदले में आगई खत के बदले में आगई खत के बदले में आगई अगई से बाहर चली जाती है मुझे डर है कि कई वो ऐसी जगा ना चली जाए जो दुश्मनों के लाके में आगई मैं सब समझ गया आप बिल्कु फिकर मत कीजिए खत के बदले में आगई खत के बदले में खत के बदले में खत के बदले खत के बदले में तुम्हारे पास आ रही है उसे फॉरण वापस फेज़ देना गुलबास खां को शक हो गया है फिर कब मिलोगे इंशालला बहुत जल मिलेंगे अच्छा मैं चलते हूँ खत के आपस कौदा आपस अब तो देख लिया ना ये खास जादा उस तरंगन की होसिन का बीमार है इससे मेरा बाप हरीमुदिन खान तो आज तक याथ है मगर उन अंग्रेज़ों को भूल गया जिन्नोंने मेरे बाप से इसके बाप का गदल करवाय था अरे चुप क्यों खड़ा है कहता क्यों नहीं कि उस फिरंगन के लिए तो अपने मांडो खेल को भूल गया जिसमें तेरी मां तेरी लंबी उवर की धुआय मांगती रहती है मुझ पर अदबार करो जलेखा मुझ पर अदबार करो मैं मांडो खेल को नहीं भूला हूं कैसे अदबार करें पाले कैसे मत भूल कि हमारा मकसद आजादी है और आजादी कि इस जंग में फिरंगी लड़की का इश्थ हमारे रास्ते का रोड़ा बनकर ख़ड़ा है आज तो एक दो राहे पे ख़ड़ा है जाने मांडो खेल एक रास्ता उस रेसी डेंसी की तरफ जाता है और दूसरा हमारे दिलों की तरफ यह पैसले की घड़ी है पाले जिधर जाना है उदर चलागा मैं आप लोगों से वादा करता हूँ कि मैं एलन से कभी नहीं मिलूंगा कभी नहीं मिलूंगा हमें तुम से यही उमीद थी पाले हमें तुम पर हमेशा नाज रहा है और रहेगा पाले खान विर्दा आपाथ अरे पापा आप यहां खड़े खड़े क्या करें तुमारा इंतजार कर रहा था मेरे इंतजार ने पापा की माथे पर सोच की लखी रहे क्यों डाल रखी है ओ मैं माथे पर ध्यान देना भूल गया था कोई बात मैं आपको एक इतनी अच्छी ख़बर सुनाओंगी कि आप पाप की माथे की रखीने खुद बाखुद मिट जाएंगी तो पहले पहले व अच्छी ख़बर हो जाए पहले पहले साप क्या मतलब है पापा क्योंकि मैं भी तुम्हें एक दू बुरी ख़बरे सुनाने वाला हूँ तो पहले में व बुरी ख़बरें सुन लू फिर मैं पहली बुरी ख़बर यह है कि कंगादीन अब हमारी काइद में है वो कद्दार निकला है इस ट्रेटर ट्रेटर येस अंग्रेजी जबान में अपने वतन से प्यार करने वालों को ट्रेटर कब से कहा जाने लगा है पापा आप कुछ वतन परस्त है किसी और वतन परस्त को गद्दार कहकर आप अपनी वतन परस्ते की तौहीं ना कीजिए पाप आप चलो अब तुम अपनी अच्छी ख़बर सुना दूसरी बुरी ख़बर सुनने के बार दूसरी बुरी ख़बर यह है कि आज के बाद तुम्हें रिजजेंसी के बाहर कदम रखने की अजाज़त नहीं है यूमीन अंडे हाउस अरेस्ट अल्मोस्ट वज्जे वज्जे तुम अच्छी तरह जानती हो पाले खान से तुम्हारी बढ़ती वी दोस्ती इस मैजस्टी के पुलिटिकल इंटरस से टक्रा रही है मेरा दिल ब्रिटिश एंपायर का कोई हिस्सा नहीं है इस एक् पाले खान से शादी करने का फैसला कर लिया है तुम रेजिंसी के बार कदम नहीं रख सकती हो इस अधिया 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 पाले खान के साथियों का पता बतला दो तो तुम्हारे दोनों पैर बच्जाएंगे और अगर पाले खान का ठिकाना बदला दोगे तो तुम्हारा ये सर भी बच्जाएगा नए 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 बचता हूं बचता हूं बचता हूं तुम्हार बपका खड़ बेता तुम तो बहुत बहुत निकले बुलबास खान बंद गर आपने ये जुल्म मैं सेलन आप मेरे निकल जो रहा है मैं सेलन आपको यह नहीं आना चाहते है आई से गराउट ठीक है कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए मैं तुम सब महाशर विदाओ का दीब कि यह चोटें नहीं मिसी बाबा सर फरोशी के तमके हैं कि अगर मिसी बाबा और यह दर्दबरदाश नहीं होता जब जब ठोकरें पड़ती हैं बाले खान के ठीकाने का नाम जुबान की नौक पर आजाता है पता नहीं किस ठोकर पर वो पता जुबान की नौक से नीचे गिर पड़े मिसी बाबा मुझे गोली मार दो हूँ मैंने तुम्हारे खानदान की सेवा की है उस सेवा का इनाम मांग रहा हूं मिसी बाबा यह तो खट हुआ मिसी बाबा यह पतल नहीं असान होगा मेरी जुबान को पाले खांके गले में फांसी का फंदा बनने से बचा लो मेरे हाथ नहीं मिसी बाबा यह तो जो कर कहता है मुझे गोली मार तो बेटे मुझे गोली मार तो मिसी बाबा तो बच्छे गोली मार तो अग्वान तुम्हे खुछ रखके मिसी बाबा मार दो गोली मुझे आव नहीं हुए यह. कुण़ ही हुए नाए नाए गंगाजन नाए नाए तुम ऐसे नहीं मर सकते मुझए पालेखान का पता चाहिए पता बता तुर्ण नाचा रहा हूँ कर त नाचा रहा हूँ ये तो ने क्या क्या पाज़ई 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 आप पाज़ई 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 अरे कहां गया वो सिवानी हो गई है क्या गोली क्यों चला गई थी क्या करती मेरी निगाहों की तीर तुझ पी असर जो नहीं कर रहे थे यह क्या बतमीजी है अरे प्यार को बतमीजी कहता है प्यार करके तो देख सालिम मेरे दिल का रास्ता सीधा यहां से जाता है पाले उस रास्ते पर मेरे बाप की लाश है और जिस रास्ते पर तुझ जा रहा है उस रास्ते पर मेरी लाश है तो मर अलविदा पाले अल्ला नेगे बाद मेरे महबूत मैं तुझे अपना खुन माफ करती हूं कि अच्छा ये क्या कि तुन्हें इश्क किया है जालिम इश्क अला कर चम से कोई बात हो जाए सनम अला कर चम से कोई बात हो जाए सनम तेरे मेरे दिल में वुला आत हो जाए सनम अला कर चम से कोई बात हो जाए सनम लगता है तेरा घुसा भी प्यारा मुझको तेरे इस हुस्से ने मारा बल बल यार वेवे क्या जो हो प्यार तेरे साथ हो जाए सनम असनम मेरे सनम अला कर अला कर अला कर चम से कोई बात हो जाए सनम असनम मेरे सनम शर्मा के खबरा के मैं सिमट जाओ विजली ने डार से थुसल पट जाओ शर्मा के खबरा के मैं सिमट जाओ विजली ने डार से थुसल पट जाओ बल बल यार वेवे मेरे हाथों में तेरा हाथ हो जाए सनम अला करे अला करे चहम से कुई बात गोर जाए सनू हो सनू मेरे सनू को सनू मेरे सनू डर गई मैंने कहा था ना कि हमारी मुलाकात दोबारा जुरूर होगी मेरी बच्पन कि मैं बूबा पुछ मेरी बुछ में की मैं लोट कर रेया जुछ में चर्च लोगी में वेला खर छार इन परतिर will as ऊहां का रूबार जी तक रूझा ठार हो它 जुछ कि युटे बाइब लूब अछार वाल पाव्ट लॉब युट वग दो भयुभर लुटरी और अवट रदां व मोश पर और अव जलूएप युटरी अ वुटरी जयुटरी सुटरी अब इद्सवाहँ और में लुटरी जिए पते प्वर्द जयुटरी एप वर बदो प्मी जुआ भुआ छुआ एर अजह ए ए ए ए ए एज ए ए व ए ए ए ए ए ए ए 10 8 वाल झाल ऑंगरे संकी ब मार गाली है मुझे तो इन फिरंगियों की चाल लगती है इस अंग्रेजी बीमार गाडी में जरूर हथियार होंगे हाँ, लगता है मुमकिन है यह बैंक की गाड़ी नहीं, एम्बिलन्स है हम जानते हैं हमें इसकी तलाशी लेनी है तुम होते कोन हो तलाशी लेने वाले? फालिख खान, होंगे मैं एक डॉक्टर हूँ और मरीज को अस्पता ले जा रहा हूँ रहस मत करो, चल दी से दर्वाया खोलो नहीं खोलूँगा मरना चाहते हो? मरना सिर्फ तुम ही लोगों को नहीं आता क्या नाम है तुम्हारा? रामकृष्न से नाम तुम आदमी बहादर हो, जो आदमी मदने से नहीं डरता हूँ, हमें अच्छा लगता है लेकिन हम इस गाड़ी की तलाशी जरूर लेंगे देख हम वतन मरीज, और वो अंग्रेज की बीमार गाड़ी में? कौन है ये? जमाल खार हांसाब सरकारी ठेकेदार है और इनका एक कहवाखाना भी है, नास कहवाखाना कैसा पठान है तू जो फिरंग्यों की ठेक एदारी करता है ये कावाखाना चलाता है जहापर शराब और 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 की इज़त बिखती है तुझे जीने का कोड़ हाक नहीं वालेखान, मैंने सुना था तुम बहुत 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 दुर हो चलाओ गोली पालेखान तुम सच्ची आदमी लगते हो डॉक्टर से नहाँ पालेखान तुम्हारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है मैं भी इस दोस्ती को कुबूल करता हूँ पालेखान अगवान ना करे लेकिन कभी इते पाकन मेरी जरूत पढ़ जाए तुमा करते है अगवान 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 अस्सलम वालेकूम अम्मी अरे पाले जीते रहो बिटए बाबाजान बाबाजान के साथ ये कुछ लोग है अम्मी ये है करीम अद्दीन खान और ये है तेरा मामू गदार मुहमब्द जमाल खान मुहमब्द जमाल है उस दिन के बाद इसकी कोई खबर नहीं पता नहीं दो दकी जिन्दा है कि मर्द जिन्दा है वाले खान के हाथ हम बर नहीं के आसाब का शेहर में कहवा खाना भी है नास कहवा खाना झाले झाले खाना भी है करेंज चुब बड़ खाना भी है कापल से आया है मेरा दिल बरिया, दिल बरिया, दिल बरिया कापल से आया है मेरा दिल बरिया, कापल से आया है मेरा दिल बरिया कितने दिलों के माद करू कि आज में उससे ज्या आया दिल बरिया, दिल बरिया, दिल बरिया कब से आया है मेरा दिल्दार कितने दिलों के बाद करूं दिल बाद में उसने क्या आया दिल मर्या, दिल मर्या, दिल मर्या कब से आया है मेरा दिल्दार कब से आया है मेरा दिल्दार अरे आज्ट पेरे बेरी आज सबेरे मेरी छस्टी काला कफां बोला ता हाँ का गुल से आया है मेरा दिल्दार हाँ का गुल से आया है मेरा दिल्दार हाँ का गुल से आया हाँ का गुल से आया है मेरा दिल्दार किसने दिल्दार गुल से आया है मेरा दिल्दार किसने दिलों के बाद करूंगे आज में उससे प्यार दिल बन्या, दिल बन्या, दिल बन्या, कब उसे आया है मेरा दिल दार, कब उसे आया है मेरा दिल दार कर दो कर दो मैं तुम्हें मस्जिद में जाने से पहले भी मार सकता था पर मैंने तुम्हें अपने जिंदी की आखरी नमाज पढ़ने का मौका दिया यू मौका तुम्हें अपना दोस्त खान अली हसन खान तो याद होगा मौमद जमाल और ये खंजर भी याद होगा ये खंजर जिस पर मेरे अबा के बेवोना नमाजी खून के धबे आज तक मौचूद हैं क्योंकि उन धबों को धूने के लिए मुझे तुम्हारे खून की जरूरत थी ऑफ मलिखान रहम ठेज़ा मेरे मांके सर्बर सफिए चादर डलवाने वाले ऐसे मुझे यतीम करने रहेम वाले goodbye जगानोंध असंतर हाई जैसे पाक इन्सान को सच्ज़ने में शेहित किया नहीं मुहम्मद जमाल ठांगा अगर ना मुझे कभी महात नहीं करेगा मैं तुम्हारा मामू पाली खान मामू जमाल खान मैं इस मस्जिद में पड़ी जाने वाली तमाम नमाजों को गवा बना कर तुम्हें अल्ला के पास बेचता हूं बाबा लगिया क्या हुआं पाले खुश्करी सुनो हासन खान तुमारे पाले ने जमाल खाको मार डाला अब बेटा जवान हो गया अब तो तुम्हारी रूप को स्पून मिल रहा होगा हुआ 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 है माँ अमर सिंग्ध हम शायद एक इसी नसल के लोग हैं जिनकी तक्तिर में सिर्फ इंतकाम लेना लिखा आज एक इंतकाम खत्म हुआ कि दूसरा शुरू हो गया मगर वह था कौन सूरत तो नहीं देखी पर्था वगतार गुलबास है हकिर्म साब गोली इनके सर में पैवस्त हो चुकी है नस में चोट लग जाने की वज़े से इनकी आख की रोशनी खत्म हो चुकी है उम्मीद है ऑपरेशन से ठीक हो जाए मगर यह सब शहर में ही मुम्किन ही है भगवान ना करें लेकिन कफीद के कापन में जरूत पढ़ जाए तो आजमा कर देख लेना जाजी यह फार्स केटेगा है मैं जाँग नहीं तुम्हारी जान हम सबकी जान से ज़्यादा कीमती हेलाले ताई खानम के साथ मैं जाए प्र तो पहरों लात हुब동 करें तूने का ईवा घुलेंगा खाए किया जाएगी मेरे साथ्य पारीत लएग सभाश इनने यह ग्रान ते दोड़ा जलिखा चलिखा चलिखा जलिखा अचलिखा जलिखा मीज़ा इस अच्छी हो गई उन्हें शहर बेजना एक कर रही है को जाइगे तो आशाथ जलिखा जलिखा में की जान खत्र में है खीक बेटिए अमिलीकर खोन तेरे साथ है रहा मैं झीटिको मुद दिखाने लाइग नहीं रहा है पाले, मैं नहीं जाओगी, मैं तू अपनी जान की जो ख़द्र मना आजाए जद मत कर अमी तहर पाले अमी को मैं ले जाओगी आगई मेरी बेटी आज़ नीचे उतर, खाला खानम को मैं ले जाओगी जा, जा तू जुलेखा तूमको अटा मिलिटरी हास्पिल्ड में जाकर डॉक्टर से नहां से मिलना कहना कि यह पालेखान की अमी है मुझे पूरा यकिन है कि अमी की अच्छी तरह से देखभाल करेगा पालेखान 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 सर आपसे एक औरत मिला चाहती है बाहर खोड़ा गड़ी के पास खड़ी है ठीक है चलो मैं आता हूं आपने मुझे बुला है आप डॉक्टर सिना यह पालेखान की मा है तक्नी हो गई है आप फिकर मत किजिए मैं अभी आपरेशन कर देता हूं इधर आओ इन्हें आपरेशन थेटर में ले चलो जी साथ हुआ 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 है हुआ है डॉक्तर साब मा खदर चे बाहर है अल्ला का लाख लग शुक्र है लेकिन उन्हें दो तीन महेने और रहना होगा आखों के लाज के लिए एक बात याद रखना जुलेखा वो मेरी मा है और तुम मेरी बहन राधा हो जुलेखा नहीं आओ कि लाले क्या बात है बड़ा उदास नजर आ रहा है अम्मी को के तीन महेने हो गए नहाल नायवाल कुछ समझ में नहीं आरे जाने पले खाला खानम की फिक्र नकर पाले हगवान उनका निगहवान है अरे गुलवास खान कैसे हो अला पाकी मेरबानी है हॉस्पितल कैसे आना हुआ मेरा हबीब कैपिन क्रिस्टो इदर आफ का महमान है अच्छा रूम नबर बारा में शुक्रिया अच्छा डॉक्टर सुना की आपकी मां भीबार है और इसी हस्पिताल में है अजी हाँ आप कैसी है वो अभी बहतर है क्या मां उनसे मिल सकता हूं नहीं सक्षा वो सो रही है वहां उस कमरे में चाहिए अच्छा कॉन डॉक्टर बेटे जे शुक्र है अलाप आपका मैं देख सकूंगी ना जी हाँ पाले खां की जवानी देखना चाहती थी तो देख लिए अब मैं तुम्हें देखना चाहता है पहले मैं एक ही बेटे की मा थी पर अब दो बीटों की मां पाले खां और तुम गुद मॉर्निंग मैं गुद्धे नानी वार्स्टी न्यूस बैट यूज है केंटुमेंट से सुना है कि टॉक्तर सिना की मदर की तबियत बहुत खराब है कंडिशन होपलेस है अच्छा मुझे तो पता ही नहीं चला मुझे तो पता ही नहीं चला सिना की मागा कमरा है ना हां मगर तुम लोग यहां क्या कर रहे हो देखती नहीं के खाला खानम की तबेट चिक नहीं है अब जाकर अपने बाप से शिकायत कर दे कि पालेखान की माँ यहीं पर है कौन है जुलेखा वही फिरंगन है शायद गुलबास खां तुम दोनों के बारे में जान गया है और उसने यह खबर पहला दी है कि डॉक्तर सिना की मां की हालत बहुत नाजुक है जब यह खबर पालेखान तक पहुचे की तो घबराकर यहां आएगा और बुलबास खां की जाल में पढ़ जाएगा अरे तो बीटी तुम किसी तरह पालेखा तक यह खांबर पहुत वादो कि मैं बिलकुल अच्छी हूँ वह यहां ना आए इस मामले में मैं किसी पर भरोसा नहीं कर सकती हाला खानम मैं खुछ जाओंगी अलीनी के बाद कौन कित गया अरे यह तो जुलेखा है तेख़ो इससे कहीं छोड़तोनी लगी अला यह तो मा बनने वाली है अला आए अ अ अ बॉर्ण गॉड्मार्ण गॉड्मार्ण टॉक्टर सेना का कमरा कुंसा है फॉर्स फ्लोर पर जाके बाएं से दूसरा कमरा शुक्रिया वेलकम अ असलाम ओलेकूम बरादर सिना वालिखान वालिखान तुम क्यों है अमी कैसी है जुलेखा नहीं मिली जुलेखा क्यों अमा बिलकुल ठीक है गुलबास खाने तुम्हारी गृफतारी के लिए इस खबर का जाल पहलाया और तुम उसके जाल में फस भी गए वे युकूप इतना भी नहीं सोचा अगर अमा की ते बेद खराब होती तो मैं खुद तुम्हें खबर पहुचाता लेकिन बिलादर वे हैस मत करो मैं कहता हूं इस खिटकी से बाहर निकलो यहां तक आया हूं तो अम्मी कुद देखे बिना नहीं जाओंगा मैंनों से जीने और जीतने की दुआ नहीं लिए उनसे चलो असलाम वालेकूम अमीद सो रही है पालेखान उन्हें सोने दो चलो मां के चहरे की जियारत तो कावे की जियारत के बराबर होती है ब्रादर और कावे को वो साथ ये बिना मैं नहीं जा सकता खुशामदीद पालेखान डॉक्टर सिन्हा तुम्हारी गद्दारी तो हमें पहले से मालम हो चुकी लेकिन हम उस दिन का इंतजार कर रहे थे कि तुम दोनों का साथ में खत्म करें पालेखान, तुम्हे या चित राजा सोच लेना चीए था कि हमारे बाप का खुन एक दिन जरूरा लाएगा उसका हिए हुआ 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 है ITH है भेड़ितु में हँआ है मदलिस में कल तुम्हारा मुकदमा पीशोगा क्या मदलिस की पूछने पर तुम बच्चे की बाप का नाम बता दूगी वो नहीं पूछेंगे तो भी मैं बता लेकिन तुम कौन हो साइरा मिस्री अगर तुमने बच्चे की बाप का नाम बता दिया तो तुम्हारे पाली खान की मान ना हक मार जाएगी तुम्हें किसने बताया मुहम्मद कुलबास खान में पाली खान की जान तब कोई नहीं बचा सकता जुली खान मगर वल्ला फातिमा फातिमा खानम की जान अब तुम्हारे हाथ में है खुदा आफिस और उसने कहा है कि अगर तुमने उसका नाम ना लिया तो फातिमा खानम खहरियत के साथ मांडो खेल पहुचा भी जाएगी कि कहां ले जा रहे हैं कैसे तो यह अदालत ले जा रहे हैं मुकदमा चलाएंगे मगर मुझे इन रास्तों से मौत की महका रहे है कि अज़ा है कि अज़ा है कि अज़ा है कर अव्याग कर दो हिले है था कुछा क væl दो भी ना कल दो हा WOW हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 कर दो वाले! तुम्हें पादवान नहीं, तुम्हारा मुझ पर पहसान है। अपने वतन की चातिर शहीद होने का मौका दिया है पालेखान। अब आफ़ेस। जुलेखा बिंते करीम अद्दीन खान। तुछ पर शरय हद कायम करने से पहले तुझसे एक बात फिर उस आदमी का नाम पूछता हूँ, जो तेरे साथ इस गुनाव में बराबरी का चरीक है। अगर तुछ नाम बावा से बुलंद नहीं ले सकती तो आइस्ता से कह दे, किसी के कान में कह दे, जमीन पर उसका नाम देते हैं। अगर तुमने बच्छे के बाव का नाम बता दिया, तुथ तुम्हारी पालिक हां की मान नाहथ मारी जाएगी। फातिमा खानम की जानक तुम्हारे हाथ ने। खादमा खानम की जानद को है जुलेखा बिनते करीम अद्दीन खान उस पर हरामकारी का जुर्म थाबित हुआ है क्योंकि तूश का सुबूत अपने पेट में लेकर घूम रही है इसलिए मैं काजी अलीम अद्दीन शाह हुक्म देता हूं कि हर बालिग मुसल्मान तुझे उ मर्न चान भजाप बालेखान ये गुनागार है इसके पेट में नाजास बच्चा है ये गुनागार नहीं है मेरी ब्यूवी है और इसके पेट में जो बच्चा पलिछा है वो मेरा है तुम्हारा निकाह कहा हुआ कब हुआ यहीं शाजी मांडो खेल में किसने पढ़ाया तो बालिगों के निकाह के लिए किसी काज़ी की जरूरत नहीं होती शाजी लेकिन गवाओं की होती है तुम्हारे निकाह का कोई गवा अल्ला मजब से मज़ाक नहीं किया करते पाले खान गवाओं के नाम बताओ हम तीनों इस निकाह के गवाओं है शाजी खुदा है मेरी जान बचाने के लिए तुने ता बड़ा जूट क्यों बोला बच्पन के रिष्टों का खयाल हो गया उसका नाम नहीं पूछेगा मैं जान कर क्या करूँगा तेरा गुना है तु जान ये मेरा गुना नहीं है तेरी मजबूरी है और वो मजबूरी तुझे जाननी पड़ेगी उस मजबूरी का नाम है गुलबास खान तोने मजलिस को क्यों नहीं बताया उससे कहलवाए था कि अगर मैंने इसका नाम दिया तो खाला खानम की खेर नहीं अम्मी की जान की कसम और सजद्दार को मैं मार के ही मरूँगा बाली अम्मी खाला खानम बेड़े अम्मी तुम्हे फिल्ग ने कैसे छोड़ दिया बिटा तुझे कवेता रवाना करने के बाद एले न बुझे छुड़ा दिया अल्लाह सलामत रखियो उस लड़की को तू कैसे जूटके आया अम्मी तुम्हारी दुआउने मेरे चारो तरफ वावलात की दीवात लेकर की है मैं नहीं मानती यह हो इने सकता यह खबर बिलकुल सही है पाले खान ने खुद भरी मजलिस में इस बात का इकरार किया है शुट आप मेरे शट अप होने से और आपके ना मानने से हकीकत परदा नहीं परसकता जनरल बांज को फ़साने के लिए पाले खान ने आपके साथ इश्क का नाटक किया हकिकत यह है कि पाले खान जुलेखा के साथ इश्क करता था करता है और करता रहेगा अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं हो रहा तो जाके जुलेखा के पेट से पूछिए जिसमें पाले खान का इश्क बच्चा बनकर कुल बुला रहा है ले बेटी खाना खाले नहीं रहना चाहिए ले खाईगी नहीं तो जिएगी कैसे इस सिंदगी से तो फर जाना ही अच्छा है गुना का इसास मारी ढालता है नहीं बेटी तेरी रूफ शीशे की तरह साफ है पाकीजा है लेकिन यह जो मेरे पेट में पल रहा है उसे में दिलो जान से अपना जो भी है तो मांडो खेल का ही खून अच्छा यह बता तुझे लड़का चाहिए यह लड़की है खाला खैनम अल्ला ने लड़का दिया तो पाले की तमन्ना पुरी हो जाएगी कहां गई थी? मांडो खेल पाले खाय एक बेवफा और दोगे पास आद में निकला पापा अच्छा हो तुम्हे फाइनली इस बात का हैसास हो गया एलन मेरे ख्याल सो तुम लंडन चली जाओ अपनी आंट लूसी के पास चली जाओंगी पापा मगर पाले खाय से अपना अकाउंट क्लियर करने के बाद पाले मैं हमेशे के लिए इंग्लेंड वापस जा रही हूँ जाने से पहले सिर्फ एक बार तुमसे मिलना चाहती हूँ तुम्हारी यह ले तुमसे बहुत इंतिजार करवाया मैं तु सोच रही थी कि तुम नहीं आओगे ऐसे हो सकता है एलन पुलाए और पाले ना आए अगर तुम नहीं आते तो मेरा एक अर्मान दिल ही में रह जाता ऐसा कौन सा अर्मान था एलन एलन नहीं मिस्स बांस कहो मैंने तुम्हें यहां इसलिह बुला था कि तुम गिरक्टार हो सको ताकि तुम्हे फासी के सजा मिल सके थोके बाद? बेवफा पाले ना धोका देता है ना बेवफाई prioritize हे हाँ जुलेखा से तुम檯े शादीकोल मतलब ही नहीं है जूट मत बोलो तो पोबीले वाले उसे पत्थर मारकर खटम कर देते पाले तुम्हारा यह अर्मान हम जरूर पूरा करेंगे ना मुराद आप पर अज़ा है कि अज़ी अज़ा आप कर दो कर दो कर दो कुछ ओप ओप अधरियर जाओ अध अधरियर बंद कर दो आड़ अ अ कर दो कि अ पर जो है आज दो कि एच कि दूर पर कि कि वाली तुम्हें से फोरन भाज जो सुर्ज साचिक है! हुआ हैं! अज़िदा पेड़े फुग्सार अज़िदा की अज़िदा अज़िदा वीदा अज़िदा अज़िदा में तुम्हें वाणो के लिजाम लाग अज़िदा कमरम तुगा घरगार में वनता है जीसर पहाई। बेल पंस बान्य है घ nhất का मकते जह बबभ़ु duty बबभ़ु बबभ़ु 붙फा जरी लुने लुमे लोँ लुने लुने लोचाई। मा आया आदा हर रेक जोका तेरा ही कोई पैवाम ले इतनी मुझापत मुझे से ना कर दू माह बडियों में तेरा ना मली थे इतनी मंदल जां में तेरा ना मली कर दोल रिधाक व्यूमक लेदे हम दू год ये, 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 हूँ ये, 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 ये हुआ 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 थोड़ी देर के लिए मेरे हाथ खोल दो वजो करके नमाज पढ़ लू इसके हाथ खोल दो वॉल्टर इसके खोलना डेंजरस हाए यह जिमेदारी मेरी है यह सार फोड़ा तुम्हें स्नेकी का नाम जरूर देगा चनरल मैं अपनी इबादत में तुम्हारे लिए दुआ करूंगा थेंक्यू हो सके तो एलन के लिए भी दुआ करना मैं तुम्हारे कमरे में हूँ जब यह नमाज पढ़ ले इसे वाँ देज़ेना यह सब्सक्राइब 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 यह अब भी वक्त है पाले खांट हमसे दोस्ती कर लो मैं शायद अब भी तुम्हारी जान बचा लो हम दिवानों को तो सिर्फ मरना ही आता है और फिर तुम्हारी दोस्ती जिसका दूसरा नाव है गुलामी पैसे कबूल कर लो देखो पाले खान तुम्हारे मुठी भर लोग हमेशा तो लड़ नहीं सकते एक ना एक दिन तो हमारी फाजी ताकत के सामने उन्हें अथ्यार रख अश्तान में नभी के भूग ये प्यासे नवासे ने यजीद की फौजी ताकत के सामने अपना सर जरू जुका दिया होता हम उन शहीदों की यादगार हैं जिने जिन्दगी से ज्यादा शहीद होने का शौक होता है हम हार नहीं मानते हम या तो जीतते हैं या फिर लड़त लड़ते मर जाते हैं जंग आजादी जारी रहेगी मानने वालों का सिलसला मुझ पर खत्म नहीं होगा यह सिलसला तो चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा पालेखान तुम पर अपने मुल्क कानूनी हुकुमत के खिलाप खुली बगावत करने का इल्जाम लगाया गया है मुझ पालेखान ये अदालत होक्म देती है कल 16 स्थम्बर 1935 को तुम्हारे अपने ही गाव मांडो खेल में सुबह साथ बजे तुम्हें फासी दी जाए तुम उस वक्त तक फासी के फंदे पे लगके रहोगे जब तक तुम मरना जाओ हर चीज खुदा की तरफ से आई है और उसी की तरफ लोड़ जाएगी हुआ झाट बस्टे में एघी सके दोरी जातमारी हुआे कैना से क师ह तो झाल है कि अधः है कि है यिद्ट सक taraf रायों आफे लावूसी है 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 कि अैज कि अथुम्स प्रॉध है ? कोई आखरी खवाइश पाल-ग खान? अजार खवाइश असी को हर खवाइश पे दम निकले तुमने तो صिर्फ एक खवाइश बोच 900 yeah कि मैं अल्ला और मांडो खेल का शुक्रियादा करना चाहता हूं पालिक खान की बेडियां खुल दो कि मेरे प्यारे हमवतनों मुझे खुशी है कि मैं सुर्खरू जा रहा हूं ताज बरतानिया के साय को ठुकराता हुआ जा रहा हूं क्यूंकि हमें उनके साय से आजादी की धूप जादा पसंद है कि खुदा हाफिस मांडो खेल तास वा आ ने वो जाने तो आ एकले से इसे बार कि अपने बाप का बतला ले ले पाले ताकि मैं तेरे कर्से आजाद हो जाओ बच्छा तो अल्ला की रह्मत होता है जुलेखा बाप का वारिस उसकी अथोरी तमनाओं को पूरा करने वाला यह तो मेरी शाहतत का वारिस से इसे यूँ पालना जैसे मुझे मेरी अमीने पाला था नजाने हमारे वतन को कब तक शहीदों की जरुद पढ़ेगी मने से पहले बाबा खानने कुरान शरीफ मुझे दिया था मनने से पहले मैं यह से देना हूँ हूँ आख ए परवर्दिकार तेरा लाख लाख शुक्र है कि मेरी मौत दुश्मन की हाथ हो रही है कि मैं और परो है लाख लाख हो हम हाल नहीं मनते हम या तो जीतते हैं या लड़ते लड़ते मर जाते हैं जंग आजादी चारी रहेगी मरने वालों का सिलसला मुझ पर खत्म नहीं होगा यह सिलसला तो चलता ही रहेगा कर दो जलता ही रहेगा जलता ही रहेगा जलता ही रहेगा